आज का हमारा टॉपिक है बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ लीफ, पर्ण की आधारभूत संरचना। किसी भी प्लांट का सबसे इम्पॉर्टेंट जो पार्ट होता है वो लीफ होता है। जनरली लीफ से हमारा जो तात्पर्य होता है वो होता है कि ग्रीन पार्ट जो होता है लीफ का, चपटा पतला हरा जो भाग होता है, फ्लैट जो भाग होता है, उसे जनरली लीफ कहा जाता है और जो प्रकाश संश्लेषण का एक महत्वपूर्ण कार्य करती हैं। लीफ स्टेम और ब्रांचेस की जो नोड्स होती हैं उनसे निकलने वाली एक लेटरल आउटग्रोथ होती है जिसका ओरिजिन एक्सोजिनस होता है और ये हमेशा एक्रोपिटल मैनर यानी अग्र अभिसारी क्रम में बनती हैं। मीन्स जो नई लीव्स होती हैं, जो तरुण पत्तियां होती हैं, वो हमेशा ऊपर की तरफ और जो पुरानी लीव्स होती हैं वो नीचे की तरफ होती हैं। पत्तियों के कक्ष में हमेशा एक कलिका होती है जिसे कक्षीय कलिका या एक्सिलरी बड कहते हैं और जो आवश्यकता होने पर ब्रांचेस या फ्लावर का निर्माण करती हैं। लीव्स फोटोसिंथेसिस और ट्रांसपीरेशन का एक महत्वपूर्ण कार्य करने के साथ साथ ये रिप्रोडक्शन की भी रेस्पॉन्सिबिलिटी निभाती हैं और वेजिटेटिव प्रोपेगेशन करती हैं। फॉर एग्जांपल ब्रायोफिलम पत्थर चट्टा, जिसमें कि जो लीव्स होती हैं उनके आसपास कलियों के समान संरचनाएं निकल जाती हैं और जब वो मुख्य पादप शरीर से अलग होती हैं तो एक नया पादप बना लेती हैं। लीव्स की जो ग्रोथ होती है वो लिमिटेड होती है। एक पर्टिकुलर लेंथ लेकर के या शेप लेकर के लीफ रुक जाती है तो लीफ की जो ग्रोथ होती है वो लिमिटेड होती है और इसमें कोई भी ग्रोइंग पॉइंट लीव्स में नहीं होता है। अगर हम लीफ की सामान्य संरचना की बात करते हैं तो लीफ में तीन मेन पार्ट्स होते हैं, leaf base, petiole and lamina, पर्णाधार, पर्णवृंत एंड पर्णफलक। पर्णाधार स्टेम का जो अटैच्ड पार्ट होता है और इनफैक्ट जो शूट होती है उसी का ही प्रोलॉन्ग्ड पार्ट लीफ बेस होता है और ये leaf base leaf like structure में आगे जाके कन्वर्ट होता है, बड़ा एक लेमिना बनाता है। तो जो पर्णाधार होता है उसके बेस में स्टिप्यूल्स पाए जाते हैं, दो लीफ के समान संरचनाएं पाई जाती हैं जिन्हें स्टिप्यूल्स कहते हैं। मोनोकोटिलिडन्स में मोस्टली जो लीफ बेस होता है वो फैल करके और नोड्स के जो बेसल एरियाज होते हैं उनको कवर कर लेता है, तब हम इसे लीफ शीथ कहते हैं। कुछ plants for example Leguminosae family के मेंबर्स में जो लीफ बेस होता है वो फूला हुआ होता है और ये पल्विनस कहलाता है। इसके अलावा कई ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें जो लीफ आच्छद, लीफ शीथ जो बनती है वो पूरी तरह से उसके स्टेम को कवर कर लेती है और ऐसी लीफ एम्प्लेक्सिकोल लीव्स या स्तंभलिंगी पर्ण कहलाती हैं। तो पिटियोल के नीचे का जो पार्ट बिल्कुल स्टेम से जुड़ता है वो लीफ बेस कहलाता है, पर्णाधार कहलाता है। लेमिना और पर्णाधार के बीच में जो संरचना होती है वो पर्णवृंत कहलाती है। पर्णवृंत लंबा, पतला और स्टॉक के समान संरचना होती है जो आगे लीफ ब्लेड को लीफ बेस पे कनेक्ट करता है और ये शूट को, शूट से लीफ को आधार देता है, चिपकाए रखता है। तो जो पर्णवृंत होता है वो लेमिना और लीफ बेस को जोड़ने का कार्य करता है। अलग-अलग प्लांट्स में जो पिटियोल्स होते हैं उनकी प्रेजेंस, उनका शेप, उनकी संरचना ये अलग-अलग होती है, इनमें वेरिएशंस होते हैं। कुछ प्लांट्स में तो जो लीव्स होती हैं वो पर्णवृंत उसमें उपस्थित ही नहीं होता है, तो ऐसे लीव्स को अवृंत लीफ या ससाइल लीव्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल कैलोट्रोपिस, आँख, आंकड़ा जिसे आप बोलते हैं, तो उसमें आप देखिएगा ध्यान से कि जो लीफ होती है वो डायरेक्ट लीफ बेस से स्टेम पे जुड़ी रहती है, उसमें पिटियोल एब्सेंट होता है। तो ऐसी पत्तियाँ ससाइल या अवृंत लीफ कहलाती हैं। और कुछ प्लांट्स में बहुत क्लियर पर्णवृंत पाया जाता है, पिटियोल पाया जाता है। ऐसी पत्तियों को सवृंत या पिटियोलेट लीव्स कहा जाता है। फॉर एग्जांपल पीपल, नीम, बहुत सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं जिसमें कि आपको बहुत क्लियर दिखता है कि उसमें एक पर्णवृंत भी होता है। कुछ जलीय पौधे फॉर एग्जांपल इकॉर्निया, इकॉर्निया में जो पर्णवृंत होता है वो स्पॉन्जी होता है जो कि पौधों को बायंसी में, उसको तैरने में, क्योंकि वो जलीय पौधा है तो उसको तैरने में हेल्प करता है। नेक्स्ट is जो पार्ट होता है जो कि इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है प्लांट का, लेमिना। ये लेमिना चौड़ा फलक के समान पार्ट होता है और इसमें ये फ्लैट रीजन होता है, ग्रीन होता है और फोटोसिंथेसिस में अपना रोल अदा करता है ये पार्ट। तो इस ग्रीन होता है तो नेचुरली इसमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है और क्लोरोफिल प्रेजेंट होने की वजह से ये फोटोसिंथेसिस की क्रिया करते हैं। इस पे रंध्र पाए जाते हैं। इनके अलग-अलग प्लांट्स में अलग-अलग इनकी शेप हो सकती है पर्णफलक की, इनके मार्जिन्स अलग-अलग हो सकते हैं, इनकी टिप्स अलग में विभिन्नताएं पाई जा सकती हैं।
इसमें एक बीच में मिडरिब होती है और मिडरिब के साइड से छोटी छोटी शिराएँ निकलती हैं जो कि इसको एक दृढ़ता प्रदान करती हैं, लीफ को इसका एक शेप देती हैं। मोस्टली डाइकोटिलिडन्स में जो लीव्स का फलक होता है उसमें जो शिरा विन्यास पाया जाता है वो जालिकावत शिरा विन्यास होता है, जबकि जो एक बीजपत्री पादप होते हैं उनमें पैरेलल समानांतर शिरा विन्यास पाया जाता है। तो इसमें आप देखिए लीफ बेस होता है जो कि शूट से जुड़ता है, ये पिटियोल होता है जो कि पर्ण फलक को शूट से जोड़ने का काम करता है और लीफ बेस और पर्ण फलक के बीच में पाया जाता है। स्टेम जब हमने आपको पढ़ाया था तो आपको बताया था स्टेम पर नोड्स और इंटरनोड्स होते हैं। दो नोड के बीच की जो संरचना होती है ये ये इंटरनोड कहलाती है। और पत्ती के कक्ष से में एक्सिलरी बड होती है जिससे या तो एक ब्रांच निकल सकती है या फिर फ्लावर निकल सकता है। पिटियोल जो कि पर्णफलक का और पर्णफलक जो कि बड़ा सा ब्लेड लाइक स्ट्रक्चर होता है चौड़ा वो, और पत्तियों की कक्ष में बिल्कुल स्टिप्यूल्स भी पाए जाते हैं जो कि लीफ बेस पर उपस्थित होते हैं। तो एक सामान्य संरचना लीफ की होती है कि लीफ स्टेम से किसके द्वारा जुड़ती है और इसकी कौन-कौन से महत्वपूर्ण भाग होते हैं। Next is origin and development of leaf. Mostly जो डाइकोट प्लांट्स होते हैं उनमें लैमिना या लीफलेट जो होता है वो पहले बनता है। पर्णअक्ष का जो परिवर्धन होता है उसमें जहाँ लीफ प्राइमोर्डियाज होते हैं जिसमें ट्यूनिका और कार्पस की कोशिकाएं बनती, एक से अधिक परत होती हैं इनमें लीफ प्राइमोर्डियाज में, जिसमें ट्यूनिका और कार्पस कहलाती हैं। और कुछ पादप में ऐसा भी होता है कि जो ट्यूनिका की बाह्य परत से पर्ण अधिचर्म बनती है और ट्यूनिका की जो भीतरी और कार्पस की कोशिकाएं होती हैं उनसे मीजोफिल और वेस्कुलर बंडल्स बनते हैं, जनरली ये कहा जाता है। तो शिमिट ने 1924 में एपिकल मेरिस्टेम, चाहे वो जिम्नोस्पर्म हो चाहे एंजियोस्पर्म हो, तो एपिकल मेरिस्टेम में दो उन्होंने जोन बताए, ट्यूनिका और कार्पस। तो ट्यूनिका जो होता है वो बाहर का रीजन और कार्पस इंटरनल रीजन बनाता है। तो लीफ प्राइमोर्डियाज, जब लीफ की डेवलपमेंट शुरू होता है तो जो लीफ प्राइमोर्डियाज होते हैं वो तेज़ी से वृद्धि करते हैं और टेपरिंग कोन की लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं और इनका जो अपर सरफेस होती है वो चपटी होती है और कोन के सिरे पर एपिकल मेरिस्टेम मेरिस्टेमेटिक हो जाता है। और जब ये एपिकल मेरिस्टेमिक होता है और कुछ समय बाद अगर ये रुक जाता है तो जो लीफ प्राइमोर्डियाज होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, लगभग एक मिलीमीटर का इसका साइज होता है। और अब इसके बाद जो लीफ होती है वो इंटरकैलरी मेरिस्टेम द्वारा लेंथ में वृद्धि करती है और पर्णअक्ष की लंबाई के साथ साथ पत्ती की चौड़ाई भी बढ़ती है।
जो लेमिना होता है उसका डेवलपमेंट नॉर्मली जो लीव्स में होता है वो मार्जिनल इनिशियल्स और सब मार्जिनल जो इनिशियल्स होती हैं, कोशिका, कोशिकाएँ जो होती हैं इनके मार्जिनल इनिशियल्स की, उनमें विभाजन से होता है। एंजियोस्पर्म प्लांट्स में जो मार्जिनल इनिशियल्स होती हैं वो एंटीक्लाइनली विभाजित होती हैं। इसमें आप देखिए, ये एपिकल मेरिस्टेम, ये मार्जिनल मेरिस्टेम। तो जब एपिकल मेरिस्टेम में डिविजन्स होते हैं तो ये लेंथ बढ़ती है, और जब मार्जिनल मेरिस्टेम में डिविजन्स होते हैं तो इनकी चौड़ाई बढ़ती है। और जब इंटरकैलरी जो अंतर्वेशीय जो मेरिस्टेम या विभज्योतक ऊतक होते हैं उनसे उसकी लंबाई में वृद्धि होती है। तो एपिकल मेरिस्टेम इसका टिप रीजन बनाता है, इंटरकैलरी इसकी लेंथ में सहायक होती है, और जो मार्जिनल मेरिस्टेम होते हैं उनसे इनकी चौड़ाई बढ़ती है। तो एंजियोस्पर्म प्लांट्स में जो मार्जिनल इनिशियल्स होते हैं उनमें एंटीक्लाइनल डिवीज़न होता है, और इससे पत्ती की अभ्यक्ष सतह जो होती है, जो डोर्सल सरफेस होती है, उसमें वृद्धि होती है। और कुछ जो मोनोकॉटिलिडन्स प्लांट्स होते हैं उनमें पेरिक्लाइनल डिवीज़न होता है। एंटीक्लाइनल और पेरिक्लाइनल डिवीज़न आपको पता होना चाहिए, ये हमने आपको पहले भी बताया है कि जब एंटीक्लाइनल डिवीज़न होता है तो कोशिकाओं की संख्या बढ़ती है, और जब पेरिक्लाइनल डिवीज़न होता है तो परत की संख्या बढ़ती है। तो एक बीजपत्री जो प्लांट्स होते हैं उनमें पेरिक्लाइनल विभाजन भी होता है एपिकल मेरिस्टेम में, तो कुछ नई जो कोशिकाएँ होती हैं वो ग्राउंड मेरिस्टेम के साथ जुड़ जाती हैं। कुछ समय के बाद ये जो मार्जिनल मेरिस्टेम होता है, जो सीमांत विभज्योतक ऊतक जो होते हैं वो थोड़ा वर्क करना कम कर देते हैं, और फिर हर परत में ज़्यादातर जो पेरिक्लाइनल डिवीज़न से परत बनती है उनमें फिर एंटीक्लाइनल डिवीज़न होना शुरू हो जाता है, और इससे पर्णफलक की जो वृद्धि होती है, लैमिना की वृद्धि होती है, और ये जो परतें होती हैं ये प्लेट मेरिस्टेम कहलाती हैं। साधारणतः इनसे पत्ती की चौड़ाई बढ़ती है, मोटाई नहीं। ठीक है, तो पत्ती में परतों का जो इनिशियली जो व्यवस्थित होती हैं, जो क्रम होता है, वो बाद में वैस्कुलर बंडल, पूल आच्छद और सहायक ऊतकों के परिवर्तन के कारण थोड़ा आ, उसमें शेप में उसके चेंजेस आते हैं। और पत्ती का जो वैस्कुलर सिस्टम का अभी तक बहुत क्लियर वो नहीं है कि जो वैस्कुलर सिस्टम होता है उसका डेवलपमेंट किस प्रकार से होता है। तो पर्णफलक के परिवर्धन की शुरुआत के साथ ही बड़ी लेटरल वेन्स और दूसरी जो वेन्स होती हैं वो ग्रेजुअली प्लेट्स के रूप में बनने लगती हैं। कुछ पौधों में पहले एक्साइल जो लीफ ट्रेस होते हैं वो डेवलप होते हैं, अगर अभिसारी क्रम में उनका लीफ प्राइमोडियास का डेवलपमेंट होता है और पत्ती की जो मध्य शिरा होती है उसमें संवहन पूल बनता है। तो जो मिड रिब रीजन होते हैं पत्ती के, उनमें संवहन पूल बनते हैं। इसके बाद जो मेरिस्टेमेटिक रीजन्स होते हैं उनमें छोटे-छोटे संवहन पूल का निर्माण होता है और द्वितीयक शिराएँ बनने लगती हैं। ऐसा इसका जो स्टडी हुई उसमें वैस्कुलर बंडल्स के डेवलपमेंट के बारे में बताया गया। इसमें आप देखिए, हमने आप आपको बताया कि जो मार्जिनल सेल्स होती हैं और सब मार्जिनल इनिशियल्स होते हैं उनसे किन किन पोर्शंस का डेवलपमेंट होता है। जैसे आप देखिए इस डायग्राम से आपको क्लियर होगा, मार्जिनल इनिशियल्स होते हैं और सब मार्जिनल इनिशियल्स होते हैं, यानी सीमांत और उपसीमांत विभज्योतक कोशिकाएँ जो होती हैं। तो ये जब मेरिस्टेमेटिक हो जाते हैं मार्जिनल इनिशियल्स ट्यूनिका और कार्पस रीजन्स में, तो marginal initials upper epidermis and lower epidermis बनाते हैं, जबकि सब मार्जिनल जो इनिशियल्स होते हैं उनसे मीजोफिल रीजन और वैस्कुलर बंडल बनते हैं। मीजोफिल जो पर मध्योतक जो भाग होता है उसमें खम्भ ऊतक यानी पैलिसेड पैरेन्काइमेटस सेल्स बनती हैं और स्पॉन्जी पैरेन्काइमेटस सेल्स बनती हैं और बीच में मिडरिब रीजन में वैस्कुलर बंडल्स बनते हैं। तो सिंपली जो लीफ का डेवलपमेंट होता है वो ट्यूनिका कार्पस या शूट एपिकल मेरिस्टेम की जो मार्जिनल इनिशियल्स और सब मार्जिनल इनिशियल सेल्स होती हैं उनसे लीफ का डेवलपमेंट होता है और इसके लिए सबसे पहले लीफ प्राइमोडियास का डेवलपमेंट होता है और उनमें फिर जब एंटीक्लाइनल और पेरिक्लाइनल डिविजन्स होते हैं तो लीफ की लंबाई, चौड़ाई और मोटाई बढ़ती है। तो इस तरह से लीफ का डेवलपमेंट होता है। तो इस क्लास में हमने आपको सिंपल लीफ का स्ट्रक्चर और लीफ का विकास या परिवर्धन किस प्रकार होता है वो आपको ब्रीफ किया है। नेक्स्ट क्लास में हम आपको टाइप ऑफ लीव्स कि लीव्स कितने प्रकार की होती हैं और किन किन आधार पर हम लीफ को डिवाइड कर सकते हैं। तो लीफ में बहुत वेरिएशंस होते हैं। आप भी कभी अपने आसपास के गार्डन में जाके, अपने आसपास के खेतों में जाके देखिएगा कि आप लीफ में बहुत तरह की वेरिएशंस आपको दिखाई देती हैं। कोई लीफ आपको किसी के मार्जिन बिल्कुल एकदम प्लेन होते हैं, किसी के कटे फटे होते हैं, कोई लंबी होती है, कोई छोटी होती है। तो इसी तरह से लीफ की हम एनाटमी भी जब स्टडी करेंगे तो आपको बताएँगे कि जो डाइकॉट होते हैं उनकी एनाटमी डिफरेंट होती है और जो मोनोकोट्स होते हैं उनकी आंतरिक संरचना डिफरेंट होती है, जो कि आपका प्रैक्टिकल का पार्ट भी होगा। तो ये हम आपको नेक्स्ट क्लास में साइमल्टेनियसली थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों कवर करेंगे। Thank you.